Hello everyone, welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Bandhan Bank, जिसका कि शेयर प्राइस काफी गिर चुका है, अब 278 रुपीस के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो ये एक अपॉर्चुनिटी है buy on dips, या ये एक, अ, बैंक में कुछ फंडामेंटली गलत चल रहा है और ये यहाँ से बहुत नीचे जा सकता है। तो आज हम देखेंगे कि, अ, मेरी ओपिनियन में, अ, क्या, क्या लगता है कि बैंक के साथ क्या हो सकता है। तो इससे पहले कि हम, अ, जैसे नॉर्मली अपने वीडियोस में डिस्कस करते हैं कि बैंक का ओवरव्यू, अ, देखेंगे, अ, before we discuss the latest updates on the bank. तो ये बैंक नाइनटीन नाइंटीज़ में, लेट नाइनटीन नाइंटीज़ में स्टार्ट हुआ था, जब मिस्टर चंद्रशेखर घोष, अ, ने देखा कि, अ, कोलकाता में बहुत सारे छोटे ट्रेडर्स हैं और उनको, अ, जब भी पैसे की ज़रूरत होती है तो उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है और उनके पास, उनको मनी लेंडर के पास जाना पड़ता है जहाँ पे कि हाई इंटरेस्ट रेट था और उनको कोई सुनने वाला नहीं था। तो उन्होंने इसको ड्रीम किया कि एक ऐसा इंस्टीट्यूट होना चाहिए जो कि उनको हेल्प करे। तो ये वहाँ से स्टार्ट हुआ और आज ये एक फुल फ्लेज्ड बैंक है। तो amazing journey, great work by mister Chandrashekhar Ghosh. अ, तो अगर हम ओवरऑल देखें आज की डेट में ये कहाँ है, तो ये प्राइवेट बैंक, अ, इंडस्ट्री में है। मार्केट कैपिटलाइजेशन इसका 45,000 करोड़ है, जो कि इसको बनाता है ninety seventh largest company in India. अ, एक लार्ज कैप है। मार्केट शेयर इसका 2.3% है, क्योंकि अभी ये नया बैंक है, अ, वहाँ पे बहुत बड़े-बड़े प्लेयर ऑलरेडी अवेलेबल हैं, बट ये धीरे-धीरे ये ग्रो कर रहा है। इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो बहुत ही, अ, रीजनेबल पैटर्न है, कोई मेजर चेंजेस नहीं हुए हैं लास्ट 3 से 6 महीने में, कोई प्लेजिंग नहीं है। और देखा जाए तो 40% रफली प्रमोटर्स के पास है, 35%, अ, फॉरेन इंस्टीट्यूट्स के पास है, तो वो 75% हो जाता है। और उसके बाद मेजरली रिटेल के पास है 23% और 2% इसका म्यूचुअल फंड के पास भी है। इसके अलावा अगर हम फाइनेंशियल की बात करें तो रेवेन्यू में इसकी, अ, अ, इंक्रीज देखा गया है, अ, ग्रेजु-, अ, कॉन्टिन्यूसली, अ, इंक्रीज हो रहा है रेवेन्यू में। इनकम जो कि पिछले साल काफ़ी अच्छी थी, लेकिन अब, अ, उसमें काफ़ी कमी आई क्योंकि इनको काफ़ी प्रोविजन बढ़ाने पड़े, अ, कोविड की वजह से काफ़ी लोग लोन नहीं पे कर पा रहे थे, तो उसकी वजह से इनको प्रोविजन बढ़ाने पड़े, जो कि मार्च में इनका, इनकी इनकम काफ़ी गिर गई थी। लेकिन अभी जून में, अ, थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हुई है। तो ये इसके फाइनेंशियल्स हैं। और अगर हम क्विकली, अ, Tickertape एनालिस्ट का प्रेडिक्शन देखें कि वो कहाँ देखते हैं इसके शेयर प्राइस को, तो वहाँ पे बहुत मेजर वेरिएशन है। तो 67% एनालिस्ट हालांकि इसकी बाइंग के फेवर में बोलते हैं आज की डेट में, लेकिन उनके हिसाब से कुछ एनालिस्ट का मानना यह है कि अगर ये गिरने पे आया तो ये 138 तक भी जा सकता है और बढ़ने पे आया तो 464 तक भी जा सकता है। हालांकि जो मीडियन और एवरेज रेट जो प्रेडिक्ट कर रहे हैं वो 344 है। नॉर्मली हम उसी को ही मानते हैं कि वो एक सबका रीजनेबल गेस है कि उस उस प्राइस के आसपास ये शेयर होना चाहिए, जो कि 23% अपॉर्चुनिटी देता है इसको बढ़ने की। बट ये again like based on their analysis है। अगर आप इस शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप अपना एनालिसिस कीजिए, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कीजिए और तभी अपना डिसीजन लीजिए। और अगर हम अब आगे बढ़ें और अब बात करें कि क्या चल रहा है इस बैंक में अभी, तो जो मैंने एनालिसिस किया कि इतना गिर गया है तो ये एक अपॉर्चुनिटी है कि बाय किया जाए इसको ऑन डिप्स, और या आ, बहुत ही कुछ मेजर प्रॉब्लम चल रही है और अगर हमें कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है तो हम इसमें से निकल जाएं। तो मेरे एनालिसिस के हिसाब से बैंक में दो फंडामेंटल प्रॉब्लम है। आ, एक ज्योग्राफिकल कंसर्न, इनका जो मेजर लोन्स और असेट पोर्टफोलियो है वो दो स्टेट्स के ऊपर डिपेंड करता है, एक Bengal एक Assam. तो 55% दो स्टेट से आना एक कंफर्ट नहीं देता है मुझे। हालांकि ये हर स्टेट में ग्रो कर रहे हैं, ऑलमोस्ट इंडिया की हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी में अब इनकी प्रेजेंस है ऑलमोस्ट, लेकिन अभी भी 55% दो स्टेट में होना, इसका मतलब है कि अगर कल को इन दो स्टेट्स में कोई प्रॉब्लम होगी तो बैंक रिएक्ट करेगा और बहुत वॉलेटाइल हो जाएगा। और ये ये पॉजिटिव साइड में भी हो सकता है, नेगेटिव साइड में भी हो सकता है, बट वॉलेटिलिटी बहुत रहेगी बैंक में। और आपने देखा ही होगा कि ये इसका इसका शेयर प्राइस एक टाइम पे 2018 में सात सौ रुपये था। प्री कोविड लेवल जब लास्ट ईयर लॉकडाउन अनाउंस हुआ उससे जस्ट पहले ये 450 की रेंज में था, लेकिन जैसे ही कोविड आया तो ये 150 152 रुपीस का ऑलमोस्ट इसने बॉटम टच किया और ग्रेजुअली धीरे धीरे बढ़ के ये 425 तक आया था दिसंबर 2020 में। लेकिन उसके बाद जब ऐसा Assam और Bengal में जब इलेक्शन थे तो गवर्नमेंट ने काफ़ी सारे लोन वेवर की स्कीम अनाउंस की और लोन वेवर की अनाउंसमेंट की, जो कि बैंक्स को डायरेक्टली इम्पैक्ट किया, जिससे कि इसके शेयर प्राइस भी इम्पैक्ट हुआ और ऑलमोस्ट दिसंबर से जो गिर रहा है, बीच बीच में थोड़ी बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आई जब Assam गवर्नमेंट ने बोला कि हम लोग जो कि बोरोवर्स पे नहीं कर पा रहे, हम उनको कवर करेंगे, तो ये थोड़ा बढ़ा। लेकिन उसके बाद अगर हम हाई लेवल पे देखें तो इसने नीचे की ही डायरेक्शन को पकड़ा हुआ है। तो ये अगेन दो स्टेट की वजह से ये प्रॉब्लम इसमें हमेशा रहेगी। और दूसरी जो फंडामेंटल प्रॉब्लम इसमें है Portfolio Mix की, क्योंकि ये बिजनेस स्टार्ट ही हुआ था कि माइक्रो फाइनेंस लोन दे देने के लिए, तो इसकी आई मीन स्टार्टिंग वहीं से थी, बाद में इसने अपने लोन्स को डाइवर्सिफाई किया। अब ये हाउसिंग लोन में भी हैं, गोल्ड लोन में भी हैं और कंज्यूमर एंड कमर्शियल लोन्स में भी हैं। लेकिन अभी भी आज की डेट में लेटेस्ट नंबर्स के हिसाब से टू थर्ड इनका पोर्टफोलियो माइक्रो फाइनेंस लोन में है, जो कि बहुत ही रिस्की लोन होते हैं। और लास्ट ईयर हमने कोविड में देखा ही कि लोगों की छोटे रिटेल, छोटे इन्वेस्टर्स की और छोटे ट्रेडर्स की इनकम कैपेबिलिटी पे काफ़ी मेजर इम्पैक्ट हुआ, जो कि जिसकी वजह से वो आगे बैंक को इंस्टॉलमेंट्स टाइम पे नहीं दे पा रहे थे और बैंक को अपने प्रोविजन एनपीएस बढ़ाने पड़े। तो ये हमेशा रहेगा क्योंकि छोटे इन्वेस्टर को कुछ भी प्रॉब्लम होगी तो बैंक को डायरेक्टली इसका इम्पैक्ट होगा। तो ये दो फंडामेंटल प्रॉब्लम मुझे लगती हैं जिसकी वजह से वॉलेटाइल रहेगा। Again like it could be positive, it could be negative, but इसमें बड़े-बड़े स्विंग्स देखने को मिल सकते हैं। और अगर हम शॉर्ट टर्म की बात करें तो आ, कुछ आ, समय पहले Assam गवर्नमेंट ने ऐला, आ, ये ऐलान किया था कि भाई अगर जो भी स्ट्रेस्ड बोरोवर्स हैं जो कि अपने कोविड की वजह से अपना लोन नहीं दे पा रहे हैं, लोन की इंस्टॉलमेंट्स नहीं दे पा रहे हैं, या जो इवन टाइम से दे रहे हैं उनको भी उन्होंने अवार्ड रिवॉर्ड किया था, तो वो दिसंबर 2020 तक उन्होंने गवर्नमेंट ने कहा था कि हम उनकी तरफ से ये पैसा बैंक्स को देंगे या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स को देंगे जिनसे उन्होंने लोन दे रखा है। और ये एक पॉजिटिव न्यूज़ थी Bandhan Bank के लिए, इनको काफ़ी हेल्प मिली थी उससे। और अभी सुनने में आ रहा है कि Bandhan Bank ने अप्रोच किया है गवर्नमेंट से और रिक्वेस्ट किया है कि वो दिसंबर की टाइमलाइन को मार्च तक इंक्रीज किया जाए, क्योंकि इनके स्ट्रेस्ड लोन फर्स्ट क्वार्टर में भी काफ़ी बड़े हैं और अभी स्पेकुलेशन है कि शायद वो हो जाएगा और हो सकता है कि वो आगे भी उस टाइमलाइन को बढ़ाया जाए। हालांकि ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई है इस पे, तो ये एक स्पेकुलेशन है, अगर कुछ नेगेटिव आता है तो नेगेटिवली भी रिएक्ट कर सकता है, और अगर ये एक Assam गवर्नमेंट मान जाती है तो हो सकता है कि शॉर्ट टर्म में ये एक पॉजिटिव रिएक्शन दे शेयर प्राइस में। तो ये है ओवरऑल स्टोरी। और अगर अगर नटशेल में और समरी में मैं अपना ओपिनियन बताऊं तो मेरा ओपिनियन यही रहेगा कि भाई इसमें फंडामेंटल प्रॉब्लम है, जब तक कि इसका डाइवर्सिफिकेशन नहीं होता तो मैं बहुत ज़्यादा इसमें इन्वेस्टेड नहीं रहना चाहूँगा लॉन्ग टर्म के लिए। और शॉर्ट टर्म में हाँ अभी बहुत नीचे गिरा हुआ है और ऑलमोस्ट इसके 52 वीक लो के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो ये आई आई डोंट थिंक कि ये सही टाइम है कि आप इमीडिएटली निकलें, क्योंकि बैंक अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है और अगर यहाँ यहाँ से अगर कुछ रिलीफ आता है गवर्नमेंट से और एस, जैसे कि कोविड की सिचुएशन बेटर हो रही है और इनके बोरोवर्स की फाइनेंशियल और अर्निंग कैपेबिलिटीज बढ़ती हैं, तो आगे फ्यूचर में बैंक के लिए अच्छा होगा। तो प्रोबेबली आप वेट कीजिए कि अगर कोई मौका मिलता है आपको कि कोई इसमें राइज आता है, आपको आपको डिसेंट प्रॉफिट मिल रहा है, तो आप इसमें निकल भी सकते हैं। तो ये मेरी ओपिनियन है कि लॉन्ग टर्म के लिए जब तक कि ये फंडामेंटली ये चीज़ें डाइवर्सिफाई, बेटर डाइवर्सिफाई नहीं होता, मैं थोड़ा इससे अवॉइड करूँगा। लेकिन शॉर्ट टर्म में अभी एकदम रश नहीं करूँगा, मैं थोड़ा टाइम वेट करूँगा कि जब थोड़ा सा इसमें शेयर प्राइस बेटर हो तो आ, निकलने की आ, कोशिश की जाएगी। बट अगेन लाइक डिस्क्लेमर दूंगा कि ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, आप अपना अपनी स्टडी के बेसिस पे, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की एडवाइस के बेसिस पे ही कोई डिसीजन लीजिए। तो ये एक छोटी सी स्टोरी थी क्योंकि अभी इसमें काफ़ी मूव आ रहा था, काफ़ी नीचे था, तो मुझे लगा कि आप लोग इंटरेस्टेड होंगे कि क्या करना चाहिए Bandhan Bank में। तो that's it for today. Thanks a lot for watching my video and God bless you all. Bye.